देखो बच्चों, हम लोग क्या कर रहे हैं, जितने भी Conic section हैं उनको आपस में मिला जुला कर पढ़ रहे हैं, क्योंकि इस तरह से उनको याद रखना और पढ़ना आसान होता है। एक्चुअली क्या होता है, iit में जब कोई क्वेश्चन आता है तो ये समझना मुश्किल होता है आखिर ये किस टॉपिक का क्वेश्चन है, क्योंकि iit जो है वो बहुत ज़्यादा मिक्सिंग करता है टॉपिक्स के बीच में। कोई भी iit का आया हुआ अगर आप अच्छा क्वेश्चन देखेंगे तो कन्फर्म है उसमें दो या तीन टॉपिक आपस में मिले जुले होते हैं, है ना। तो इसलिए हम लोग वही ट्रेनिंग अभी से कर रहे हैं कि चीज़ों को मिला जुला कर कैसे पढ़ा जाए। जैसे मान लीजिए अगर क्वेश्चन कोऑर्डिनेट का आया तो उसमें सर्कल भी होगा, उसी में पैराबोला भी हो सक-, हो सकता है, उसी में इलिप्स हाइपरबोला भी हो सकता है। मतलब वो क्वेश्चन ही ऐसा देगा कि एक पार्ट सर्कल होगा तो एक पार्ट पैराबोला होगा, एक पार्ट हाइपरबोला होगा, है ना। तो इसीलिए वही प्रैक्टिस हम लोग अभी से कर रहे हैं। मतलब ये मिक्सिंग जो है ये iit बहुत करता है और जानबूझकर करता है, टॉपिक्स को मिलाता है। तो इसीलिए हम लोग पूरा Conic section एक साथ पढ़ रहे हैं, जिससे जब iit में आए तो उसको याद रखना आसान होता है। देखो जैसे मैंने आपको समझाया कि भाई वो triangle का एरिया सर्कल में क्या होगा, पैराबोला में क्या होगा, इलिप्स में क्या होगा, हाइपरबोला में क्या होगा, जिससे इनको याद रखना आसान होता है। अगर हम टॉपिक को इंडिविजुअल पढ़ेंगे, अलग-अलग पढ़ेंगे, तो उस समय तो लगता है हो गया, लेकिन जैसे ही पढ़ के निकलेंगे सब भूल जाएंगे। ऐसे हम चीज़ों को याद रख सकते हैं आसानी से। और कोऑर्डिनेट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। iit की पॉइंट ऑफ व्यू से आप जो टू डी कोऑर्डिनेट्स पढ़ रहे हैं, ये टू डी कोऑर्डिनेट बहुत इंपॉर्टेंट। देखो पहले मैंने आपको Tangent Normal बताया, फिर मैंने आपको पैराबोला की सारी प्रॉपर्टीज बताई। अब पैराबोला की सारी थ्योरी आपको क्लियर है। अब मैं आपको सर्कल की थ्योरी वन बाई वन बता रहा हूं और उससे रिलेटेड जो पैराबोला या इलिप्स या हाइपरबोला में थ्योरी है वो भी आपको बता रहा हूं। यही काम मैंने पहले भी किया था। पैराबोला से रिलेटेड जो भी थ्योरी थी सर्कल की, इलिप्स की या हाइपरबोला की, वो सारी मैंने आपको साथ-साथ बताई। फिर कुछ अपने कॉन्सेप्ट पैराबोला के इंडिविजुअल भी थे, वही चीज़ यहाँ सर्कल में भी है ना। तो सर्कल में भी जो कॉन्सेप्ट उसके इंडिविजुअल हैं वो हम देख रहे हैं, और जो मिले जुले हैं उन सबको भी हम देख रहे हैं। तो इस तरह से मिक्स करके पढ़ना बहुत ही फायदेमंद रहता है जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। देखो बच्चों क्या होता है, हम लोग कुछ और आगे सर्कल के बारे में देखें। देखो क्या होता है, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर ये एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ले लिया और मैंने क्या किया, देखो एक सर्कल ऐसे बनाया जो कि मान लीजिए एक्स एक्सिस को कट करता है, है ना। मान लीजिए ये सर्कल एक्स एक्सिस पर, है ना, ये इंटरसेप्ट बनाता है ए बी। देखो ध्यान दो, मैंने मान लिया सर्कल का इक्वेशन ये है x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो। मान लीजिए ये हमारा सर्कल का इक्वेशन है, ठीक है, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c बराबर जीरो। अब देखो जैसे हमें एक्स एक्सिस से इंटरसेक्शन लेना है तो हम क्या करेंगे, देखो इसमें y बराबर जीरो पुट कर देंगे, है ना, क्योंकि देखो हमें एक्स एक्सिस से इंटरसेक्शन निकालना है, y इक्वल टू जीरो देखो हमने यहाँ पर पुट कर दिया।
ठीक, अब देखो क्या होगा, यहाँ से x square plus two g x plus c बराबर जीरो, देखो ये आया। अब देखो ये क्वेश्चन x में क्वाड्रेटिक है, है ना, इसमें देखो x के दो रूट्स होंगे, है ना। देखो एक इसके लिए और एक इसके लिए। जैसे मान लो मैंने कहा ये वैल्यू x1 है और ये वैल्यू x2 है, मान लिया मैंने, तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो ये डिस्टेंस हो गया x1, है ना, और देखो ये डिस्टेंस क्या हो गया, बोलो x2 हो गया। ठीक है, यहां से मैंने मान लिया x की दो वैल्यूज आएंगी, एक आएगी x1 और एक क्या आएगी बोलो x2। मान लीजिए यहां से x की दो डिफरेंट वैल्यूज आएंगी x1 and x2। अब देखो क्या हुआ, हमें AB चाहिए। AB का मतलब mod of x1 minus x2 चाहिए। मॉड क्यों लिया, क्योंकि पता नहीं x1 भी बड़ा हो सकता है और x2 भी बड़ा हो सकता है, है ना। अगर ये x1 है तो ये डिस्टेंस x1 हो जाएगी, अगर ये x2 है ये डिस्टेंस x2 हो जाएगी। ध्यान दो, तो मॉड लेने से क्या फायदा हुआ कि x1 x2 में कोई बड़ा हो ये अपने आप को बैलेंस कर देगा। देखो ध्यान दो, अब जैसे अगर हम यहां पर ध्यान दें इसके रूट्स x1 x2 है तो x1 plus x2 क्या होगा, माइनस बी बाई ए, तो टू जी, और x1 into x two क्या होगा, c बाई ए यानी कि वन। देखो ये हो गया, है ना, sum of roots product of roots, है ना, sum of roots minus b by a, product of roots c by a. देखो ध्यान दो, अब जैसे अगर हम x1 minus x two का होल स्क्वायर निकालें तो ये होगा x1 plus two x two का whole square minus four x one x two, ऐसा लिखा जा सकता है। सोचो, बोलो, ऐसा लिखना सीखे, सही है। x1 minus x two का whole square equal to x one plus x two का whole square minus four x one x two. देखो ध्यान दो, x one plus x two कितना है, फोर जी स्क्वायर, इसका स्क्वायर होगा माइनस फोर सी। देखो फोर कॉमन ले लिया तो जी स्क्वायर माइनस सी। अब देखो mod of x one minus x two क्या हो गया, है ना, अंडर रूट ले लिया, इसका अंडर रूट लिया तो मॉड आ गया, इसका अंडर रूट लेंगे तो two under root g square. देखो क्या होता है, जैसे अंडर रूट एक्स स्क्वायर क्या होता है, मॉड एक्स, तो इसीलिए अगर under root x one minus x two का होल स्क्वायर लेंगे तो ये हो जाएगा mod of x one minus x two. ध्यान दीजिए, वही देखो हमने यहाँ पर किया, इसका स्क्वायर रूट लिया। देखो ये क्या हो गया, ये हो गया है two under root g square minus c. देखो ये ए बी, ए बी क्या है, सर्कल का एक्स एक्सिस पर इंटरसेप्ट। तो ये फार्मूला अच्छा होगा, हम याद रखें, है ना। क्या है बोलो, ये ये है intercept of circle on x axis, है ना, सर्कल का एक्स एक्सिस पर intercept two under root g square minus c, है ना, ये हमें याद रखना है, है ना। सर्कल का एक्स एक्सिस पर बनाया गया intercept two under root g square minus c, ठीक है।
अब देखो क्या हुआ, ये इंटरसेप्ट तभी पॉसिबल है जब रूट के अंदर का टर्म पॉजिटिव होगा, है ना, मतलब g square minus c greater than zero होना चाहिए, तब ये इंटरसेप्ट मिलेगा। अब देखो अगर मान लो g square minus c zero हो जाए तो ये इंटरसेप्ट जीरो हो जाएगा, और इंटरसेप्ट जीरो होने का मतलब ये सर्कल एक्स एक्सिस को टच कर जाएगा। सर्कल टचेस एक्स एक्सिस कब? अगर मान लो g square minus c zero के बराबर हो जाएगा, है ना। अगर ये टर्म पॉजिटिव है तब तो आपको इंटरसेप्ट मिलेगा, अगर ये टर्म जीरो हो जाएगा तो इंटरसेप्ट जीरो हो जाएगा, तो उस केस में सर्कल एक्स एक्सिस को टच कर जाएगा। अगर g square minus c less than zero है तो ये इंटरसेप्ट पॉसिबल नहीं है, मतलब ऐसे केस में सर्कल ना तो टच करेगा ना ही इंटरसेक्ट करेगा, नाइदर टच, ठीक है, nor intersect, nor intersect x axis, है ना। तो अगर g square minus c positive है तो सर्कल का इंटरसेप्ट एक्स एक्सिस पर, क्योंकि देखो दुनिया का हर सर्कल एक्स एक्सिस को काटे जरूरी तो नहीं है, क्या पता सर्कल ऊपर पर चला जाए, एक्स एक्सिस को ना काटे, ऐसा भी पॉसिबल है। तो सर्कल एक्स एक्सिस को काटेगा या नहीं काटेगा ये सर्कल की कंडीशन पर डिपेंड करता है। तो अगर g square minus c positive हुआ तो सर्कल एक्स एक्सिस को काटेगा, और अगर जी स्क्वायर माइनस सी बराबर जीरो हुआ तो ए बी बराबर जीरो, तो ऐसे केस में सर्कल एक्स एक्सिस को टच करेगा। और अगर g square minus c less than zero हुआ तो इंटरसेप्ट नहीं मिलेगा, मतलब सर्कल ना तो टच करेगा और ना ही काटेगा, है ना। Circle, circle neither touch nor intersect x axis, ध्यान दो, है ना। तो ये कॉन्सेप्ट हमें यहाँ पर पढ़ना है। अब इसी प्रकार हम सर्कल का वाई एक्सिस पर इंटरसेप्ट निकाल सकते हैं। देखो बिल्कुल इसी मेथड से, मान लीजिए कोई सर्कल है और ये वाई एक्सिस को काट रहा है, तो वाई एक्सिस का इसका इंटरसेप्ट क्या होगा, ये होगा two under root f square minus c, same method से, सेम मेथड से, है ना। सर्कल का वाई एक्सिस का इंटरसेप्ट होगा two under root f square minus c, बिल्कुल वही चीज यहां पर भी होगी। अगर ये पॉजिटिव हुआ तो इंटरसेप्ट मिलेगा, अगर ये जीरो हुआ तो इंटरसेप्ट जीरो होगा, मतलब सर्कल वाई एक्सिस को टच करेगा। और अगर ये टर्म निगेटिव हुआ तो सर्कल वाई एक्सिस को ना तो काटेगा और ना ही टच करेगा, बिल्कुल सेम मेथड से, है ना। वहां पर क्या है, two under root g square minus c, यहां पर क्या होगा, two under root f square minus c. ध्यान दो, बिल्कुल वैसे ही करना है। इसमें क्या करना है, इस वाले केस में एक्स को जीरो पुट करना है, वाई में दो कंडीशन मिलेगी, वाई वन वाई टू निकालेंगे, फिर बिल्कुल सेम मेथड से इसको करना है, ठीक है। तो लिखो बच्चों इसको ध्यान से, ये दो बातें हमें याद रखनी है, एक्स एक्सिस का इंटरसेप्ट और ये क्या है बोलो, वाई एक्सिस का इंटरसेप्ट। लिखो ध्यान से इसको।